इंदौर में नगर निगम की कार्यवाही के दौरान पुलिस का अमानवीय चेहरा सामने आया है। एक कार्यवाही के दौरान CSP कई लोगों को चाटा मारते हुए दिखाई दिए तो वहीं एसडीएम महाशय लात मारते हुए कैमरे में कैद हो गए। अब इस पूरे प्रकरण को लेकर पुलिस और प्रशासन की कार्यप्रणाली पर सवाल खड़े हो रहे हैं। दरअसल इंदौर में रिमोल की कार्यवाही के दौरान पुलिस अधिकारी के द्वारा कई लोगों से मारपीट के वीडियो पहले भी सामने आए हैं। आपको बता दें कि यहां पर जब रिमोल की कार्यवाही की जा रही थी तो प्रभारी CSP जयंत राठौर ने यहां विरोध करने पहुंचे दुकानदारों को थप्पड़ जड़ दिया। इस कार्यवाही के दौरान अधिकारियों के द्वारा की गई सख्ती और मारपीट चर्चा का विषय बन गई। इस कार्यवाही के दौरान CSP जयंत राठौर ने थप्पड़ों की बारिश की तो वहीं एसडीएम ने विरोध करने वालों की लातों से पिटाई कर डाली। पुलिस अधिकारी द्वारा की गई मारपीट की जैसे ही भनक आईजी इंदौर हरिनारायण चारी मिश्र को लगी तो उन्होंने जल्द ही पुलिस अधिकारियों की काउंसलिंग कर मनोवृत्ति बदलने का दावा किया। आईजी मिश्रा के मुताबिक अक्सर इस तरह की कार्रवाई में लोग पुलिस का विरोध करते हैं, जिससे पुलिस वाले उत्तेजित हो जाते हैं। ऐसे में अधिक धैर्य रखने की आवश्यकता होती है। लिहाजा आगे से काउंसलिंग के माध्यम से ये हिदायत दी जाएगी कि वो ये ख्याल रखें कि ऐसी जगहों पर मारपीट ना हो।